वेलकम दोस्तों, तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल sarfiri chhori में। तो आज हम सीखेंगे कि unknown number से जो कॉल आती है वो हमें ब्लॉक एक एक करके ना करनी पड़े, वो ऑटोमेटिकली जो भी नंबर हमारे कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं है या हमारे डाटा में नहीं है तो वो अपने आप ही ब्लॉक हो जाए। unknown numbers जो होते हैं सेव नहीं होते, वो ऑटोमेटिकली अपने आप ब्लॉक लिस्ट में चले जाते हैं। तो वो setting के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक छोटी सी फ़ोन की setting है, तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखिएगा तो आपको ये वीडियो समझ आएगी और वो setting आप इजीली सीख जाएंगे। चले जाना होगा अपने फ़ोन की setting पे, जो कि सबके फ़ोन में होती है। तो setting को ओपन कर लेना है। setting को ओपन करने के बाद आपको एक चीज़ ढूंढनी है, फ़ोन, जहाँ पे फ़ोन का ऑप्शन है मेरे में आपको दिखाई दे रहा होगा, ये रहा ये। तो किसी किसी के में अलग ऑप्शन होता है, तो इसको हम जैसे ही टच करेंगे ना तो इसको आ, खोलते ही आपको नज़र आएगा, जैसे कि waiting call, waiting call forwarding, जहाँ पे ब्लॉक लिस्ट है, रिजेक्ट कॉल वगैरह के ऑप्शन जो होते हैं ना, वो लिस्ट आपको कहाँ मिलेगी ये आपको अपने फ़ोन के बारे में अच्छी तरह पता होगा। वो डिटेल, वो जो फोल्डर है वो आपको ओपन कर लेना है। आपको ओपन करना है ये रिजेक्शन, क्योंकि रिजेक्ट करनी है हमें कॉल जो unknown number है ऑटोमेटिकली वो भी। तो इसको क्लिक करेंगे सिंपली, तो उसके बाद आपको ऑप्शन दिखेंगे कई, reject calls from unknown numbers, जो आपको ये दिख रहा है, जो आपको करना है reject calls from unknown number. जो unknown number है जो आपके फ़ोन में सेव ही नहीं है कॉन्टैक्ट लिस्ट में, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ब्लॉक हो जाएंगे अगर आप इस setting को इनेबल कर देंगे। तो इस setting को मैं कर देती हूँ इनेबल, तो इसका मतलब अब unknown number से मेरे फ़ोन में कोई कॉल नहीं आएगी। इसके बाद दूसरी setting है, ये भी सेम है, आप इसको भी कर दीजिएगा इनेबल। तो ये दोनों setting मेरे फ़ोन में इनेबल हो चुकी हैं। उसके बाद तीसरा ऑप्शन आता है ये वाला, इंटरप्शन नोटिफिकेशन। जो नंबर सेव नहीं है, आप देखना चाहते हैं कि किस नंबर से कॉल आई थी, वो मैसेज आपको मिल जाए, कॉल ना आए लेकिन मैसेज मिल जाए, नोटिफाई आपको मिल जाए नोटिफिकेशन, तो आप नोटिफाई हो जाओ। तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा नोटिफाई आप आफ्टर ब्लॉकिंग। फर्स्ट वाला आप रख सकते हैं नोटिफाई आफ्टर ब्लॉकिंग। तो ये setting आपकी हो जाती है। इन दोनों setting को करने के बाद आपके पास कोई भी unknown number से कॉल नहीं आ पाएगी। तो ये setting बहुत ही इजी है, तो आप इस setting को कर लें अपने फ़ोन में। आज की सेटिंग्स और आज की वीडियो सिर्फ इतनी है। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना।